हलो बच्चो वेल्कम टू माई चैनल होम स्कूल और आज हम जानेंगे हाउस होल्ड आईटम्स के नाम हिंदी और इंग्लिश दोनों में बच्चो ये बैड है इसे हिंदी में पलंग कहते हैं बच्चो ये कौट है इसे हिंदी में चारपाई कहते हैं बच्चो ये कारपेट है इसे हिंदी में दरी कहते हैं बच्चो ये काउच है इसे हिंदी में सोफा कहते हैं बच्चो ये मिरर है इसे हिंदी में शीशा कहते हैं बच्चो ये लौक है इसे हिंदी में ताला कहते हैं बच्चो ये की है इसे हिंदी में चाबी कहते हैं बच्चो ये पिलो है इन्हें हम हिंदी में तकिया कहते हैं बच्चो ये टेबल है इसे हिंदी में मेज कहते हैं बच्चो ये विंडो है इसे हिंदी में खिडकी कहते हैं बच्चो ये अलार्म क्लॉक है, इसे हिंदी में अलार्म घड़ी कहते है बच्चो ये बैडशीट है, इसे हिंदी में चादर कहते है बच्चो ये ब्लैंकेट है, इसे हिंदी में कंबल कहते है बच्चो ये डस्ट बिन है, इसे हिंदी में कूडा दान कहते है बच्चो ये ब्रूम है इसे हिंदी में जाडू कहते हैं बच्चो ये डस्ट पैन है इसे हिंदी में सुपली कहते हैं बच्चो ये कर्टेन है इसे हिंदी में पर्दा कहते हैं बच्चो ये लैंप है इसे हिंदी में दीपक कहते हैं बच्चो ये डोरमेट है, इसे हिंदी में पाइदान कहते हैं बच्चो ये आइरन है, इसे हिंदी में इस्तरी कहते हैं बच्चो ये फैन है, इसे हिंदी में पंखा कहते हैं बच्चो ये कूलर है, इसे हिंदी में कूलर कहते हैं बच्चो ये स्टोब है इसे हिंदी में चूला कहते हैं बच्चो ये हीटर है इसे हिंदी में भी हीटर ही कहते हैं बच्चो ये रैफ्रिजिरेटर है इसे हिंदी में फ्रिज कहते हैं बच्चो ये सेफ है इसे हिंदी में तिजोरी कहते हैं बच्चो ये प्लेट है इसे हिंदी में थाली कहते है बच्चो ये मैच बोक्स है इसे हिंदी में माचिस कहते है बच्चो ये कप है इसे हिंदी में प्याला कहते हैं बच्चो ये पैरंबुलेटर है इसे हिंदी में बच्चो की गाड़ी कहते हैं बच्चो ये युटेंसिल है इने हिंदी में बरतन कहते हैं बच्चो ये बॉटल है इसे हिंदी में बोतल कहते हैं बच्चो ये सैक है इसे हिंदी में बोरा कहते हैं बच्चो ये रोप है इसे हिंदी में रस्टी कहते हैं बच्चो ये पैन है इसे हिंदी में कलम कहते हैं बच्चो ये books हैं, इन्हें हिंदी में किताबे कहते हैं बच्चो ये funnel है, इसे हिंदी में keep कहते हैं बच्चो ये mat है, इसे हिंदी में चटाई कहते हैं बच्चो ये basket है, इसे हिंदी में टोकरी कहते हैं So friends, ऐसी ही वीडियोज देखते रहने के लिए Like and Subscribe करें हमारा चैनल Home School Thank you for watching